जब हम बात deficient demand की करते हैं हमारी Economy में, तो सबसे पहली चीज ये होती है कि हमें पता होना चाहिए कि deficient demand आखिर होता क्या है, राइट। उससे भी पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमारी Economy में इक्विलिब्रियम पॉइंट पे क्या-क्या फैक्टर्स होते हैं। फिर आता है पॉइंट deficient demand का। अब जब हम deficient demand की बात करते हैं तो उसके बाद में हमें उसके कॉजेस पता होने चाहिए। फिर उस उन कॉजेस से रिलेटेड उसके जो परिणाम होते हैं, उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, वो भी हमें पता होने चाहिए। So hello everyone, this is me Ayushi and I welcome you to ScoreShala। और आज के इस वीडियो में हम उन कॉन्सिक्वेंसेस की बात करने वाले हैं जो कि deficient demand की वजह से हमारी Economy में लाई करते हैं, राइट right? अब deficient demand की सिचुएशन होती क्या है ये तो हम सब जानते हैं। जब एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई, ये दो ऐसे फैक्टर हैं, जब ये दोनों बराबर होते हैं Economy में तो वो तो स्टेट होती है इक्विलिब्रियम की। लेकिन what if aggregate demand जो है वो होती है कम और जो सप्लाई है वो होती है ज्यादा, तो ये जो सिचुएशन है ये होती है deficient demand की। अब इसके बहुत से कॉजेस हमने जाने थे कि भाई deficient demand आखिर होती किस किस कारण की वजह से है। प्राइवेट कंजम्पशन में कमी की वजह से, गवर्नमेंट कंजम्पशन इन्वेस्टमेंट की कमी की वजह से, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के बारे में भी हमने जाना था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप पुराने वीडियो जरूर देखिएगा, उसमें हमने कॉजेस की बात करी है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉन्सिक्वेंसेस के, यानी कि परिणाम के, कि भाई deficient demand की वजह से Economy में क्या-क्या चीजें, अ, नहीं हुई हैं, क्या-क्या चीजें अफेक्ट हुई हैं। तो चलिए देखते हैं, एक एक करके हम बात करते हैं। सो, इसके सिचुएशंस, हम चार Critical Situations के बारे में पढ़ने वाले हैं। Four critical situations in the economy. ये चारों सिचुएशन किस रीजंस की वजह से इरप्ट हुई है, ये चारों ही सिचुएशन इसकी वजह से Economy में जन्मी है। तो जिसमें सबसे पहली सिचुएशन है वो है under employment equilibrium. Under employment, see employment क्या होता है वो तो हम सब जानते हैं। अंडर एम्प्लॉयमेंट बस उसी का ऑपोजिट होता है, राइट right? हमारी Economy में जब हम इक्विलिब्रियम पॉइंट की बात करते हैं तो हमें ये चीज पता होती है कि भाई सप्लाई और डिमांड दोनों जहां पे मैच कर जाए वो जो पॉइंट होता है वो तो इक्विलिब्रियम का पॉइंट होता ही है, लेकिन उसके साथ-साथ उस पॉइंट पे क्या होता है, फुल एम्प्लॉयमेंट, यानी कि जितने भी लोग हैं हमारी Economy में सब फुली एम्प्लॉयड हैं। ओके, और जब हम deficient demand की बात करते हैं तब क्या होता है कि भाई दिखती सी बात है, अब हमारी Economy इक्विलिब्रियम जोन में है ही नहीं, उससे कहीं ना कहीं पिछड़ी हुई है। तो जब हम बात deficient demand की करते हैं तो जो सबसे पहली चीज हम पढ़ते हैं वो होती है अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में। Deficit demand leads to under employment equilibrium.
Owing to the deficiency of AD, producers are not able to fully utilize their resources, यानी कि प्रोडक्शन कैपेसिटी। अब एक बात आप समझने की कोशिश कीजिए कि भाई हमारी Economy में डिमांड तो है कम, ठीक है, और प्रोड्यूसर ने जो प्लान्ड आउटपुट यानी कि प्लान्ड जो उसका स्टॉक था वो उसने बना के रख दिया। ओके, अब क्या हुआ कि भाई क्योंकि उसकी डिमांड ही नहीं है तो अब क्या हुआ कि भाई उसके पास में ऑलरेडी स्टॉक पड़ा हुआ है, प्रोड्यूसर के पास में ऑलरेडी स्टॉक पड़ा हुआ है जो कि सेल हुआ ही नहीं है, ठीक है। तो अब, अब वो आगे से क्या ध्यान रखेगा कि नहीं मेरे पास में ऑलरेडी स्टॉक है, नेक्स्ट टाइम के लिए मुझे स्टॉक थोड़ा कम करना पड़ेगा। अब जैसे ही वो स्टॉक कम करने की बात करता है तो सबसे पहले वो क्या करता है कि यार मुझे स्टॉक कम करना पड़ेगा, तो उसके लिए सबसे पहले मैं क्या करूं, अपनी कॉस्ट को कट करूं। अब कॉस्ट वो कहाँ पे कट करेगा कि भाई जितने, अ, प्रोडक्शन फैक्टर्स जो जो हैं उनमें से वो कट करना स्टार्ट करेगा। हो सकता है जहां पे वो चार मशीन्स यूज करता था वहां पे अब वो इलेक्ट्रिसिटी को बचाए, और हो सकता है वहां पे वो एक ही मशीन यूज करे, है ना। हो सकता है जहां पे वो दस लेबर्स को वेज देता था वहां पे अब वो तीन को ही एम्प्लॉय करे, है ना, और बाकी जो है वो क्या माने जाएंगे, अनएम्प्लॉयड या फिर अंडर एम्प्लॉयड। ओके, फिर उसके बाद में ऐसे ही वो क्या करेगा कि अपना जो रॉ मटेरियल है उसको कम कर देगा, क्योंकि उसे पता है कि अगर वो उसी पेस पे चलेगा तो वो कहीं ना कहीं मार्केट में उसको क्या मिलेगा, उसे लॉस मिलेगा, राइट। सो आगे देखते हैं, planned output remains less than the potential output. जो प्लान्ड आउटपुट है वो कम है किससे, पोटेंशियल आउटपुट, यानी कि जितना Economy को वो दे सकता है, कौन, प्रोड्यूसर, जितना Economy को प्रोड्यूसर दे सकता है उससे वो बहुत कम आउटपुट जनरेट करेगा। Okay, output corresponding to the fuller utilization of resources. Accordingly, under employment equilibrium is struck in the economy. और इस रीजन की वजह से क्या होगा, हमारी Economy में अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम लाई करने लग जाएगा, क्योंकि सभी एम्प्लॉयड नहीं है, कहीं ना कहीं प्रोड्यूसर की वजह से क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं प्रोड्यूसर की वजह से एम्प्लॉयमेंट में कमी हो रही है, और इस वजह से वो जो इक्विलिब्रियम है यानी कि अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम आ रहा है, ओके, Economy में। तो चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। ये देखिए, ये हमारा, अ, deficient demand का ग्राफ है, इसको हमने बहुत अच्छे से स्टडी किया है। एक बार और देखते हैं हम अंडर एम्प्लॉयमेंट को यहाँ पे हम प्लेस करते हैं। सी, ये हमारा ग्राफ है, ये हमारा y is equals to A S है, ओके, ये हमारा एग्रीगेट डिमांड है वन, ये क्या है हमारा, this is our equilibrium point, जहां पे A S is equals to A D है और फुल एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन है।
ठीक है, अब क्योंकि deficient demand की सिचुएशन है तो यहाँ पे क्या होगा, जो डिमांड है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, है ना। और वो यहाँ जब लाई कर रही थी इस पॉइंट पे, अब कहाँ करने लगेगी, अब यहाँ करने लगेगी। और ये हो गया हमारा नया इक्विलिब्रियम पॉइंट से एफ, ओके, ये हो गया हमारा AD2, ठीक है। अब हम जानते हैं कि ये जो एरिया है दिस इज व्हाट, ये जो एरिया है this is deflation area. Demand की कमी है, सप्लाई बहुत ज्यादा है, तो Economy को क्या फेस करनी पड़ेगी, मंदी वाली सिचुएशन, ठीक है। और ये जो गैप है this is what deficient demand, okay. अब यहाँ पे हम देखते हैं, ये जो पॉइंट था ये था फुल एम्प्लॉयमेंट का पॉइंट, ठीक है, ये था फुल एम्प्लॉयमेंट का पॉइंट। ये देखिए यहाँ पे हमने बात करी फुल एम्प्लॉयमेंट का पॉइंट, और ये जो पॉइंट है ये कौन सा पॉइंट है, ये है अंडर एम्प्लॉयमेंट का। Okay, so I hope clear हुआ होगा आपको। इसमें भी देख लेते हैं, ये जो 45 डिग्री लाइन है ये हमारी है y is equals to AS, ये हमारा पहला ADF यानी कि एग्रीगेट डिमांड है, फुल एम्प्लॉयमेंट में लाई कर रहा है, ठीक है, ये इसका इक्विलिब्रियम पॉइंट है E। फिर क्योंकि, अ, deficient demand की सिचुएशन है हमारी Economy में, तो एग्रीगेट डिमांड कम है, एग्रीगेट डिमांड यहाँ पे कम हमने ADP से शो करी है, ऑलराइट। सो जो नया इक्विलिब्रियम पॉइंट है वो है Q। अब तो ये जो Q वाली सिचुएशन है ये क्या दिखा रही है, under employment equilibrium at GDP। और ये वाली जो सिचुएशन है जहां पे AS is equals to AD है, ये क्या दिखा रही है, full employment equilibrium. Alright, so under employment equilibrium क्या है, कैसे कहाँ लाई करता है, ये अपन ने देख लिया। अब इसके बाद में आगे देखते हैं, ये बस उसी, अ, डायग्राम का यहाँ पे थोड़ा सा इलेबोरेट किया है। Deficit demand is equals to EF, deficit demand कौन सी है, EF, ठीक है। ये वाला जो पोर्शन है ये हमारा क्या है, deficient demand का पोर्शन है। Okay, next is because of the deficiency of demand equilibrium is struck at point Q. Deficiency of demand की वजह से जो इक्विलिब्रियम पॉइंट है वो कहाँ पे आया है, नया वाला Q पे आया है। Okay, next is where ADP line intersect the 45 degree AS line. जो ADP line है वो 45 डिग्री AS लाइन को यहाँ पे कट कर रही है at point what, Q. This is under employment equilibrium. ये क्या कहलाया है, अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम, क्योंकि भाई ये तो था फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम, अब इसके नीचे है तो इसलिए ये क्या है, under employment equilibrium point. Okay, equilibrium GDP corresponding to under employment equilibrium is equals to ON. यहाँ पे देखते हैं ON, ये हमारी क्या हुई, ये वाला जो पोर्शन है इसको हमने क्या कंसिडर किया है, इसको हमने कंसिडर किया है corresponding to under employment equilibrium. ON is under employment equilibrium GDP और OM क्या है, फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम जीडीपी और पोटेंशियल और potential GDP, that is OM। यहाँ तक ये तो पोटेंशियल है, है ना, ये तो पोटेंशियल है और ये अंडर है ON। ठीक है, तो ऐसे हमने इस डायग्राम को समझा है। आगे देखते हैं, next is deflationary gap. Deflationary gap यानी कि मंदी। Okay, so deficiency of demand creates deflationary gap in the economy. It is a situation when lack of demand leads to deflationary pressure in the economy. अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे मैं एक बार इसको रब कर देती हूँ। ये जो है ये क्या है, डिफ्लेशनरी। ठीक है, अब क्योंकि डिफ्लेशन को हमें Economy से कम करना है तो हमें क्या करना होगा, प्रेशर लगाना होगा। प्रेशर लगाने के लिए हमें क्या करना होगा, ऐसी ऐसी पॉलिसीज बनानी होंगी, बहुत सा कुछ करना पड़ेगा हमारी गवर्नमेंट को। हम प्राइवेट जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है हमें उससे बढ़ाना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ाना पड़ेगा, गवर्नमेंट को कंजम्पशन बढ़ाना पड़ेगा, हमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट के साथ में भी कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, जिसकी वजह से क्या होना चाहिए कि भाई ये जो एडीपी है, एडीपी यानी कि हमारा aggregate demand at point P, जो कि दूसरा वाला डिमांड है, है ना, deficient demand का है, तो हमें ऐसा कुछ करना पड़ेगा कि इस पे प्रेशर लगे और ये धीरे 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 कहाँ आए, इस पॉइंट पे आए, क्योंकि इस पॉइंट पे क्या है, AS is equals to AD। Okay, so ये जो गैप है इसको हमने क्या नाम दिया है, deflation. Inducement to investment is hurt, मतलब इन्वेस्टमेंट की कमी के कारण lowest investment leads to low output. अब Economy में आप इमेजिन कीजिए कि भाई लोग इन्वेस्ट ही नहीं कर रहे हैं पैसे, है ना। अब इन्वेस्ट क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास में इनकम नहीं है। अपन ये चीज अच्छे से जानते हैं कि हमारी इनकम का ही पार्ट होता है इन्वेस्टमेंट, राइट। तो आप इमेजिन कीजिए कि लोग Economy में इन्वेस्ट ही नहीं कर रहे हैं। अब जब इन्वेस्ट ही नहीं कर रहे हैं लोग तो उससे क्या होगा कि आउटपुट ही नहीं निकल के आएगा। दिखती सी बात है, ज्यादा इन्वेस्टमेंट, ज्यादा आउटपुट, ज्यादा इनकम, ठीक है, ये तीनों चीजें एक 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 के बाद एक रिलेटेड है, implying low income. Low output से क्या है, लो इनकम है, और लो डिमांड वंस अगेन। तो ये पूरा आप देख सकते हैं कि एक सर्कल है। सबसे पहले आता है हमारा इन्वेस्टमेंट, उसके बाद में आता है हमारा आउटपुट, उसके बाद में आती है हमारी इनकम, उसके बाद में आता है डिमांड, फिर डिमांड की कमी की वजह से वापस इन्वेस्टमेंट।
ठीक है, तो हमारी Economy कुछ इस तरीके से वर्क करती है कि भाई इन्वेस्टमेंट अगर आप ज्यादा से ज्यादा करोगे Economy में तो हमारा आउटपुट कैसा होगा, ज्यादा आएगा। ठीक है, ज्यादा आउटपुट आएगा तो लोगों को इन, इनकम ज्यादा मिलेगी, इनकम ज्यादा मिलेगी लोगों को तो लोग डिमांड ज्यादा करेंगे Economy में, और डिमांड ज्यादा होगी तो उससे क्या रिफ्लेक्ट होगा कि वापस लोग इन्वेस्ट करेंगे। ठीक है, क्योंकि एक की जो इनकम है, एक का एक्सपेंडिचर दूसरे की इनकम, और उसकी जिसकी इनकम है उसका इन्वेस्टमेंट, उसका इन्वेस्टमेंट अगले की डिमांड। तो हमारी Economy जो है वो इसी तरह से काम करती है। अब क्योंकि हम deficient demand की यहाँ पे बात कर रहे हैं तो यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट है वो कम है, इन्वेस्टमेंट कम होने के कारण से जो आउटपुट है वो भी कम है, आउटपुट कम होने की वजह से जो इनकम है वो भी कम है, और इनकम कम होने की वजह से लोग, लोग जो हैं वो Economy में डिमांड क्रिएट कर ही नहीं रहे हैं, और क्योंकि डिमांड क्रिएट नहीं कर रहे हैं इसलिए दोबारा इन्वेस्टमेंट करने की किसी की हिम्मत नहीं हो रही है। ओके, तो हमारी जो Economy है वो कुछ इस तरीके से वर्क करती है। और इस पॉइंट में भी हम यही समझ रहे हैं कि भाई implying low income, low demand, once again the economy starts slipping into deflationary spiral. और इससे क्या हो रहा है कि जो मंदी चल रही है वो अपने ही जाल में फंसती जा रही है, यानी कि वो कम होने की बजाय मंदी से जो मंदी है, जो डिफ्लेशन है, वो कम होने की बजाय और ज्यादा हो रहा है। ठीक है, और जो Economy है वो किस में फंस रही है, वो फंस रही है डिफ्लेशन स्पाइरल में। ऑलराइट, या फिर low level equilibrium trap, low level equilibrium trap यानी कि जाल में फंसती जा रही है। यहाँ पे देखिए यही बताया है, लो एग्रीगेट डिमांड क्या इंपैक्ट कर रहा है, लो इन्वेस्टमेंट, क्योंकि लोगों की डिमांड कम है तो इन्वेस्टमेंट कम है, low output, low income, low aggregate demand once again. So consequently the economy slips into deflationary spiral और low level of equilibrium trap. इसकी वजह से क्या हो रहा है कि लोग उसी जाल में फंसते जा रहे हैं और हमारी जो Economy है उसमें से मंदी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। राइट, आगे देखते हैं। ये देखिए, ये मेजरमेंट है डिफ्लेशनरी गैप को हम कैसे मेजर करते हैं। डिफ्लेशनरी गैप को ही हमने क्या माना है, डेफिशिएंसी ऑफ एग्रीगेट डिमांड, यानी कि ये जो पॉइंट था ये हम हमको पता है ये deficient demand है, और ये जो पॉइंट है ये क्या है, deflationary gap. So deflationary gap is measured as the difference between AD corresponding to the full employment and planned aggregate demand. यानी कि जो डिफरेंस इन दोनों का जब हम डिफरेंस निकालते हैं तो हमारे पास में बीच में क्या आ जाता है, डिफ्लेशनरी गैप हमारे पास में आ जाता है। ओके।
फिर थर्ड पॉइंट आता है अनडिजायर्ड स्टॉक। अब क्या हो रहा है कि भाई deficient demand की सिचुएशन है जिसकी वजह से क्या हो रहा है, under under employment equilibrium lie कर रहा है। फिर क्या हुआ, डिफ्लेशनरी गैप आया Economy में। अब इससे ज्यादा और खराब क्या हो सकता है कि अनडिजायर्ड स्टॉक इकट्ठा हो रहा है, क्योंकि डिमांड कम है तो प्रोड्यूसर ने प्लान्ड स्टॉक जो था वो तो प्रोड्यूस करके रख दिया, तो अब क्योंकि वो मार्केट में उसकी डिमांड ही नहीं है तो वो क्या हो रहा है, इकट्ठा होता जा रहा है, है ना। और इस साल वो इकट्ठा हो गया तो क्या हो रहा है, अगले साल की भी सेल पे वो इफेक्ट करेगा, ठीक है। So in a situation of low aggregate demand, producers are not able to sell all that they plan to sell. उन्होंने जो भी विश किया था, जो भी प्लान किया था कि ये मैं इस साल बेचना है मुझे, ठीक है, तो वो नहीं बिक पा रहा है। Accordingly undesired stock tends to pile up, और जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जो अनडिजायर्ड स्टॉक है वो इकट्ठा होता जा रहा है। Clearance of undesired stock often led to, और जब हमें Economy में ये हो जाता है कि भाई अब मुझे ये स्टॉक निकालना है, जब भी प्रोड्यूसर ये सोच रहे कि अब ये स्टॉक मुझे मार्केट में निकालना है, तो वो क्या करेगा, कम कीमत पे बेचेगा। सबसे पहली चीज है ना, सबसे पहला पॉइंट क्या आता है, fall in price and fall in planned output for the year ahead. या तो वो क्या करेगा कि भाई कम प्राइस में बेचेगा, या फिर दूसरा पॉइंट क्या है कि वो अगली साल के लिए कम प्रोड्यूस करेगा। वो सोचेगा कि इस साल जो मैंने प्रोड्यूस किया है इसको बेच के जो थोड़ा बहुत बचता है हम उतना ही प्रोड्यूस करेंगे, या फिर वो क्या करेगा कि भाई दस रुपए की चीज को वो क्या करेगा, पांच रुपए में बेचेगा या फिर चार रुपए में बेचेगा, ठीक है। तो वो अपना अपने पास में वो इकट्ठा करके उसे कोई फायदा नहीं होने वाला, तो वो सोचेगा कि चलो कम में ही बेच दो या फिर अगली साल के लिए जो स्टॉक है उसको कम कर दो, ठीक है। फिर फोर्थ पॉइंट आता है लॉस ऑफ प्रॉफिट्स। अब लॉस ऑफ प्रॉफिट भी कहीं ना कहीं इसी से ही आप रिलेट कर पा रहे होंगे कि भाई जब प्रोड्यूसर का उतना ही स्टॉक मार्केट में नहीं आया है तो प्रॉफिट मिलना तो उसके लिए दूर दूर तक कहीं कोई बात नहीं है। So deficiency of aggregate demand causes loss of profit, यानी कि एग्रीगेट डिमांड जैसे जैसे हमारी Economy में कम होगी तो वैसे ही प्रॉफिट की जो अकाउंटेबिलिटी है वो भी कम होती रहेगी। This happens because, अब ये क्यों होता है, पहली बात producers are not able to clear their stock. सबसे पहली चीज जो उनके पास में अवेलेबल स्टॉक है प्रोड्यूसर उसको ही नहीं बेच पा रहे हैं मार्केट में, सबसे पहली चीज ये। दूसरी बात, undesired stock lead to price crash, और दूसरी चीज क्या है, जो अनडिजायर्ड स्टॉक है उसकी वजह से प्राइस में क्रैश हो गया, यानी कि प्राइस जो उन्होंने आ, सोची थी कि हम हमारे प्रोडक्ट को इस प्राइस पे बेचेंगे, वो क्या करेंगे, अब उनको प्राइस कम करने पड़ेगी, और जब वो प्राइस कम करेंगे तो प्रॉफिट के जो उनके चांसेस हैं वो बिल्कुल नेग्लिजिबल हो जाएंगे। ओके, तो ये चार पॉइंट्स हमने देखे कि भाई deficient demand जब Economy में होगी तो इसके उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो कौन-कौन से होंगे। Briefly, deficiency of demand hurts business expectations. Business की जो एक्सपेक्टेशंस है उसको deficient demand बहुत हर्ट करती है, मतलब कहीं ना कहीं बहुत ही उस पर इम्पैक्ट होता है। Okay, low business expectations lead to low investment. अब कोई सोचे कि भाई किसी की एक्सपेक्टेशंस ही कम है अपने बिजनेस से, तो वो दिखती सी बात है वो इन्वेस्टमेंट भी कम करेगा और उससे क्या होगा, उसकी इनकम भी कम होगी, low level of income and employment. Overall level of economic activities reduces the economy is caught in low level equilibrium trap. और ये जो पूरा साइकिल है, है ना, कि भाई लो एडी, फिर लो इन्वेस्टमेंट, ठीक है, फिर उसके बाद में लो आउटपुट, फिर इनकम, फिर डिमांड। तो ये सब चीजें जब लो होंगी तो कौन से ट्रैप में फंसेंगे, level low level equilibrium trap में हमारी Economy फंस जाएगी, where low demand leads to low income and low income leads to low demand. जहां पे डिमांड और इनकम, लो डिमांड है तो लो इनकम है और लो इनकम है तो लो डिमांड है, राइट right? तो ये जो सिचुएशन होती है इसको हमने लो लेवल इक्विलिब्रियम ट्रैप के नाम से जाना है। और इससे क्या और इससे क्या होता है, हमारी Economy में बिल्कुल ही डिसबैलेंस आ जाता है और बहुत सी ऐसी चीजें या बहुत सी ऐसी पॉलिसीज गवर्नमेंट को बनाने पड़ती हैं और इसको ठीक करने के लिए गवर्नमेंट को बहुत सी ऐसी पॉलिसीज बनानी पड़ती हैं, बहुत सा ऐसा इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी बढ़ाना पड़ता है और भी बहुत सी चीजें हैं जो कि करनी पड़ती है Economy में, तब जाकर के जो deficient demand की सिचुएशन है वो राइज होती है और एक इक्विलिब्रियम पॉइंट तक आती है जहां पे एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई दोनों इक्वल होती है। सो आई होप आपको आज के इस वीडियो में जिसमें हमने कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में पढ़ा था deficient demand के, आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को SCRIBE करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए and do not forget to press the bell icon. मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी और उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कि भाई अब ऐसा क्या करना चाहिए, है ना, अब ऐसा क्या करना चाहिए जिसकी वजह से deficient demand की जो सिचुएशन है उसको हम नॉर्मल कर सकें। Okay, so I am going to see you in my next video. Till then take care.